देखिए भारत एट नाइन काबेंद चौहान के साथ नमस्कार दोस्तों एक बार फिर हाजर हूँ मैं लेके भारत एट नाइन दर्शकों आज एक बार फिर पाकिस्तान की खटिया खडी आज एक बार फिर पाकिस्तान ने साबित कर दिया है कि उसको क्यों कटोरा लेकर घूमने वाला देश कहा जाता है आज एक बार फिर पाकिस्तान ने साबित कर दिया है कि आखिर क्यों हम उसको एक मूर्खों की तोली कहते हैं आज एक बार फिर पाकिस्तान ने साबित कर दिया है कि आगर क्यों उनके मिनिस्टर्स को एक मूर्खों का गुट कहा जाए आज एक बार फिर पाकिस्तान ने साबित कर दिया है कि उनका मेंटल लेवल क्या है क्यूंकि दर्शकों अगर पाकिस्तान की माने तो भारत के एक रैपर और ये बहुत हास्यासपद है भारत के एक ट्रोल हुए रैपर जिनका नाम ओम प्रकाश मिश्रा है उनका कहना है कि ओम प्रकाश मिश्रा वो रैपर जिसका एक गाना आया था और गाने के बोल बहुत बेहुदा थे लेकिन फिर भी उनके गानों के जो बोल थे उसको लेकर वो ट्रोल हुए और लगातार ट्रोल होते रहे और पाकिस्तान के मिनिस्टर मंत्रियों का आज कहना है कि ओम प्रकाश मिश्रा भारत का एक नौजवान एक यूवा जो भारत पे सिर्व इसलिए जाना जाता है क्योंकि उसने एक बेहुदा सा गाना बनाया था वो पाकिस्तान के लिए आज सबसे बड़ा खत्रा ये हसास्पद है ये मजाकिया है लेकिन ये सच है क्योंकि पाकिस्तान के मिनिस्टर एक प्रेस कॉंफरेंस में आए और उन्होंने कहा कि भारत से लगातार साजिशे हो रही है पाकिस्तान में एक सिचुएशन क्रियेट कही जा रही है पाकिस्तान को परेशानियों में डालने की साज़िश है भारत की और ये कौन कर रहा है तो दर्शकों लाफ आउट लाउड क्योंकि उन्होंने नाम लिया ओम प्रिकाश मिश्रा का पाकिस्तान की ये दलीले एक जोक है और वो खुद जोक है बार बार साबित करते हैं न रुकते हैं न ठंते हैं अपना मजाक बनवाते रहते हैं क्या कुछ कहा है वहाँ के मंतरी फवाद साहब ने सबसे पहले आपको वो उनके कथन उनकी वो बातें उनके वो आरोब सब कुछ सुनना चाहिए जहां वो कहते हैं आपको दिख जाएंगे कि बहुत बड़ी साजिश है हमने उसको अभंडा फोर किया है हमने उसको एक्सपोस किया है हमने भारत की सबसे बड़ी साजिश को एक्सपोस कर दिया और साजिश को एक्सपोस्ट या निकल कर आए ओम प्रिकाश विश्रा एक रैपर जो भारक में गाने बनाता है छोटे छोटे गाने जो यूट्यूब पर चलते हैं तो एक यूट्यूबर पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ा खत्रा आप उनके वच्छों को सुनिये उनकी बा और ये जो एमेल आइडी है ये हिंदुस्तान से वी पी एन के जरीए की गई जिसमें लोकेशन बदली गई सिंगापूर के शू किया गया इंटरस्टिंगली जिस डिवाइस से ये एमेल भेजी गई उस डिवाइस के उपर 13 और आइडी जैनी जिस डिवाइस से ये इमेल हमजा अफीदी की उसकी 13 और आइडी हैं और वो 13 की 13 जो आइडी हैं वो हिंदी नामों के उपर हैं जिसमें ज्यादा तर जो 12 इमेल जो और इस आइडी के साथ अफिलियेटिड हैं वो इंडियन और हिंदी नामों के उपर हैं उन में फिल्मों के नामों के उपर जो है वो इमेल्स क्रियेट की गई है और तमाम जो इमेल्स हैं वो एक्चली हिंदी फिल्म इंडस्ट्री और दूसरे ड्रामा और म्यूजिक उनके नामों के उबर बनाई गई है सिर्फ एक नाम उनमें डिफरेंट डाला गया है वो है हमजा अफरीदी का नाम जिस्ट तो शो कि ये इमेल जो है ये पाकिस्तान से जो है वो जनरेट की गई है और जान बूज के हमजा अफरीदी का नाम यूज किया गया ताकि इसको वो एक मिल सके कि ये पाकिस्तान में एक जो है वो टेरिस थ्रेट जो है वो मौजूद है ये जो मॉबाइल डिवाइस ह ये August 2019 में इंडिया में लाँच की गी ये डिवाइस का भी हमने जो है वो इसको जो देख लिया है जो मुबाइल सिम है वो 25 सेप्टेंबर 2019 को रिजिस्टर हुई हिंदुस्तान में और उसका जो सिंगलर जो यूजर है वो बी इडेंटिफाइड है Social Media Correlation Exploitation revealed that possible user of this email ID is an Indian Omkir Prakash Mishra from Mumbai, Manashtra तो दर्शे को कुल जबात ये है कि पाकिस्तान के मिनिस्टर जैसा मानते हैं कि भारत का, एक second grade rapper, एक YouTuber, उनकी intelligence agency, उनकी सरकार, उनकी सेना से भी बढ़कर है So it's a proud moment for us, क्योंकि अगर Omkir Prakash Mishra जो कि एक YouTuber है, एक one song wonder है अगर वो व्यक्ति पूरे पाकिस्तान के लिए खत्रा है, अगर वो व्यक्ति ISI के समान है अगर Omkir Prakash Mishra पाकिस्तान के ministers को लगता है कि उनकी ISI को crack कर सकता है अगर उनको लगता है कि वो पाकिस्तान में unstability crack कर सकता है तो सोचिए कि भारतिय सेना के सामने उनके पसीने का बज़न कितना होता उनकी शर्ट, पतलून, पैंड, सब जीला होने में कितना समय लगता होगा जब एक भारतिय रैपर के सामने इन लोगों का ये हाल है एक मंत्री आकर दिखाते हैं, मेल्स दिखाते हैं और वो कहते हैं कि देखिए, वहाँ मुंबई से, भारत के मुंबई से एक रैपर आता है, और वो रैपर मेल करता है, धमकी देता है, जिसकी वज़ह से पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ट पूरा डिस्ट्रॉइड जिसकी वज़ह से पाकिस्तान का फ्यूचर खतम जिसकी वजह से न्यूजिलेंड की टीम जो 18 साल बाद पाकिस्तान में खेलने आई थी वो वापस लोट जाती है हद मजाक और हद मजाक भी कहना यहाँ पर नागवार होगा क्योंकि पाकिस्तान खुद में मजाक है और पाकिस्तान बार-बार अपनी हरकतों से अपनी हरकतों से बार-बार दुनिया के सामने अपना मजाक बनाता है जो पाकिस्तान केवल और केवल अपनी सरहदों में आतंकियों की फैक्टरी चलाता है जो आतंकवादियों की ग्रूमिंग का काम करता है जो आतंगवादियों का लाइस्टाई आतंगवादियों को पढ़ाना जब इंटेलिजंस एजेंसी की बात करता है यह पाकिस्तान जब सिक्यूरिटी काउंसिल जैसे बड़े-बड़े शब्दों की बात करता है और निकल के राता है वो कहता है कि मैंने भारत को एक्सपोस कैन आओ दिनेम ओम प्रकाश मिश्रा बखाइदा प्रेस कॉन्फरेंस होती है प्रेस कॉन्फरेंस करते हैं फवाद चौधरी, मंत्री जी बैठते हैं उनके आसपास और लोग हैं और सोच ये कैसा प्रेंक करते हैं कैसा मजाक उड़वाते हैं कैसी हर्कत करते हैं क्या करते हैं भारत के एक यूट्यूबर बिचारा छोटा सा एक लड़का जो एक गाना गाया था उसकी वज़े से ट्रोल हुआ था उसकी फोटो लगाते हैं ये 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 पाकिस्तान के लिए खत्रा फवाद चौधरी मंतरी साहब कहते हैं पाकिस्तान के लिए खत्रा है दर्शको कुछ दिरों पहले की बात है कि न्यूजिलेंड की टीम पाकिस्तान में खेलने पहुँची थी लेकिन जब वहाँ पर खेलने पहुँचे तो उसके बाद उनको ऐसा लगा उनके जो board of cricket है उन्होंने कहा कि यहां पर आपको खत्रा हो सकता है आपका यहां खेलना ठीक नहीं है वो लोग वापस चले गए उन्होंने इसको threat बताया security threat बताया था और वापस चले गए and that's good क्योंकि अगर आपको कई खत्रा है अगर किसी देश पे जाकर आपको खत्रा लग रहा है तो आप वापस जा सके और ऐसा पाकिस्तान में पहली बार नहीं हुआ पाकिस्तान में आतंकी गतिविदिया होती है आतंकियों को ट्रेनिंग मिलती है आतंकियों के छोटे छोटे गड़ है और यह पूरी दुनिया जानती है पूरा विश्व जानता है क्यूंकि पाकिस्तान आतंकियों को पालता है और यह सच है और ऐसे में जब एक आतंकी मुल्क जहां की सरकार, जहां की सेना सब आतंकियों की समर्थक हो जहां पर गधों में बैठ कर पत्रकारिता होती हो जहां पर खाने से पहले कटोरा लेकर चीन की तरफ देखना पड़ता हो अमेरिका की तरफ देखना पड़ता हो जहां के प्रधान मंतरी को अपना घर किराये पे चड़ाना पड़ता हो ताकि देश की इकॉनोमी को सुधारा जा सके ऐसे मुलक क्या कहना और आखिर में आज एक बर फिर इन्होंने दर्शु को अपना मजाग बनवाया एक बर फिर उन्होंने अपनी खिल्ली उड़वाई है एक बर फिर पाकिस्तान ने अपनी पूरी की पूरी इज़त मठिया मेट कर दी क्योंकि जिस तरीके से इन्होंने अब एक प्रेस कॉन्फरेंस कर जहां पर पूरा मीडिया इनका इखटा ता पूरा मीडिया प्रेस कॉन्फरेंस करें और ओम प्रकाश मिश्रा का नाम लिया ओम प्रकाश मिश्रा थ्रेट है पाकिस्तान के लिए खत्रा है इससे बड़ा आज क्या मचा खुझा और इनकी मीडिया जो गधों पर बैट कर करक्रम करती है इनकी मीडिया जो बताती है कि देखिये तौबा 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 आज हम कहते हैं तौबा तौबा इनकी मीडिया पर तौबा तौबा क्योंकि इनकी मीडिया इतना भी नहीं रिसर्च से निकाल सकी कि जिसका नाम मंत्री ने लिया है वो दरसल रॉका एजेंट रही वो एक छोटा सा एक यूट्यूबर है इनकी मीडिया के बेग फ्लैश, ब्रेकिंग निउस के साथ ही कारणामे देखिए ज़रा इनकी मीडिया के कारणामे आपको दिखाएंगे इनकी मीडिया के कारणामे ज़रा देखिए बुलिटन में सबसे पहले आपको बताएं न्यूजिलेंट का दौरा मनसूख कराने के लिए थ्रेट्स भारत में तयार हुई तरीक लबैंक एहसान उलाहसान और हमसा अफरीधी के नामों से आईडीज भारत में बनाई गई वज़र इतलाथ और वज़र दाखला हमले की धंकियों में भारती किरदार सामने ले आए थ्रेट्स में इस्तमाल होने वाली आईडीज की मजीद तहकीकात के लिए इंटर पॉल से राबदा कर लिया गया है फवाद चाधरी ने कहा न्यूजीलेंड हुकूमत से भी कहा है कि जो उन्हें थ्रेट्स मिला हमसे शियर करें इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड ने हुकूमती एडवाईजरी तब्दील ना होने के बावजूद दोरा मनसुख किया बहुत ठका हुआ बहाना है कि प्लेयर्स ठके हुए हैं कानुनी माहिरी ने इजाज़त दी तो इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड के खिलाफ कानुनी कारा जोई करेंगे प्राइमेरिली के वो यहां पे जो दोरा है न्यूजीलेंड का उसको वो कैंसर कराते और अभी तक हम यह समझते हैं कि जो न्यूजीलेंड की गर्वर्मेंट है उसको भी हम यह समझते हैं कि उनको चाहिए कि जो स्पेसिफिक थ्रेट है जो उनको विला वो हमारे साथ शेयर करें बरतानिया की हकूमत को सिक्यूरिटी एजिंसिस को पाकिस्तान के अंदर जो तहफूज है उसके उपर कोई इतराज नहीं है तो इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड तो कोई नहीं होता कि इतराज करें ये कहना कि इंग्लिश प्लेर्स ठागे थे ये बड़ा ठाका हुआ बहाना है इसी प्रेस कांफरिंस के दौरान विफाकी वजीर दाक्राश शेख रशीद ने कहा भारत पाकिस्तान में देहशत गर्डी से बाज नहीं आ रहा निजीलेंड क्विके टीम के दौरा पाकिस्तान की मनसूखी पर पाकिस्तान के तनहा होने की बाते करने वाले अखल के अंधे हैं ये भी कहा कि हम जिन्दा कौम हैं हमें तनहा और नजर अन्दाज नहीं किया जा सकता हमने दस हजार से ज्यादा गर्मों को एवेक्योएट किया है नेटो फोर्सेस को किया है आइमेफ को किया है अमेरिकन्स को किया है वर्ड बेंक को किया है जिस वक्त न्यूजीलेंड की टीम ठहरी हुई थी वहां और भी 11-12 इंपॉर्टन परसनल्टी ठहरी हुई थी क्योंकि इंडिया को मायूसी हुई है कि पाकिस्तान स्केप बोर्ट नहीं बन सका और हिंदुस्तान का जो यह सोचती कि वहां खाना जंगी होगी यह सारा टोपी ड्रम है और इस टोपी ड्रम के जो दुस्ताने पहने हुए हाथ है उनको नाकामी होगी दुर्शक गृष ग्रिश दाफ्ट यह सारा टोपी ड्रम है और इस टोपी ड्रम है के जो दुस्ताने पहने हुए हाथ है उनको नाकामी होगी that a rapper, a YouTuber from India is a biggest threat to them. ऐसा वो लोग सोचते हुआ और दरशको थोड़ा सा पीछे जाना हुगा पाकिस्तान की हर बाते कितनी जूट जूट और कितनी जूट होती है इसका अंदाजय इस बात से लगाय जा सकता है कि पाकिस्तान भारत पर जो भी आरोप लगाता है जो भी आरोप लगाता है वो सब मिंटों में चुट्कियों में एक सिंपल गूगल रिसर्च पर सामने आ चाते हैं चाहें कोई भी कोई भी बात की गई हूँ पाकिस्तान ने भारत पर आरोप लगाया कि उन्होंने एर स्ट्राइक नहीं की सर्जिकल स्ट्राइक नहीं हुई लेकिन हमारी तरव से दिये गए सुबूतों में साफ हो गया कि पाकिस्तान पर सर्जिकल स्ट्राइक भी हुई पाकिस्तान पर एल स्ट्राइक भी हुई और पाकिस्तान में घुस कर हमने उन आतंकियों को मारा जो पाकिस्तान में ट्रेनिंग लेते हैं हमारी लडाई वहां के सामाने लोगों से वहां की जंता से बिलकुल नहीं वो खुद विचारे वहां की सरकार, वहां की सेना, वहां की इंटेलिजन्स यूनिट जो की मूर्कों का एक ग्रुप है उनके अंडर में विचारे परिशान भारत और पाकिस्तान एक साथ अलग हुए थे, भारत का बेटा है पाकिस्तान भारत का एक अंग अलग किया गया था, कुछ लोगों की रणनीती, राजनीती के चिक्कर अलग मुल्क दिया हमने उनको, अलग मुल्क में वो लोग रहने गए लेकिन आज कितना पिछड गए, ना तो खाने के लिए ढंक से खाना मिल रहा, ना तो एकॉनमी में कोई बूस्ट है और कोरोना के वक्त किस तरीके से उनकी विवस्था चर्मरा गई, किस तरीके से आज भी दुनिया के पटल पर किस तरह से आईसुलेट रहते हैं कोई भी उनके साथ क्रिकेट नहीं खेलना चाहता, कोई भी उनके क्रिकेटर्स को अपने आह लेना नहीं चाहता, कोई भी उनके इंवेस्टमेंट नहीं करना चाहता, कोई भी उनके साथ ट्रेट नहीं करना चाहता उनके पाकिस्तानी PM बार-बार, बार-बार कहते हैं कि उनाइटेट स्टेट्स के प्रेसिडेंट हमारा फोन नहीं उठाते हैं हमसे बात नहीं कर रहे हैं और वही प्रेसिडेंट भारत के प्रधान मंत्री को इंविटेशन दे कर बुलाते हैं ये हाल हो चुका है पाकिस्तान का ये इस्थिती हो चुकी है पाकिस्तान की और हमको तरस आता है I feel sorry for the Pakistanis क्योंकि वो पाकिस्तानी जो भारत के लोग है क्योंकि आज भी हम ऐसा मानते है कि पाकिस्तान भारत का ही बेटा है भारत का ही टुकडा है पाकिस्तान के जो लोग है वो भारतवासी ही है पाकिस्तान के जो लोग है वो हिंदुस्तानी ही है लेकिन वहाँ के कुछ लोग जिनके दिमाग में राजनीति की सियासत बहती है वहाँ की intelligence unit so called जो आतंकियों का दरसल training center है वो लोग कभी भी अपनी हरकतों से बाज नहीं और दर्चकों ये वही लोग हैं जिनकी वजह से भारत से पाकिस्तान को तूट कर अलग होना पड़े जिनकी वजह से एक अलग मुल्क बनाने की जरुत पड़ी थी ये वही मानसिक्ता की लोग हैं जिन्होंने हमारे विशालकाए भारत वर्ष को बिभाजित किया और आज विभाजन के बाद इन्होंने सोचा था कि एक मुल्क लेकर पूरी तरीके से एक बड़ा सा कुछ करेंगे इसको आतंकी फ्रेक्टरी बना देंगे इसको दुनिया में एक सेंटर बना देंगे जिसके जरीय पूरे दुनिया कर कबजा करेंगे आतंक फैलाएंगे लेकिन आज पूरी दुनिया जाग चुकी है और पूरी दुनिया टार्गेट कर रही है पाकिस्तान को इनको बता रही हैं कि आप आईसुलेट हो चुके हैं आपके साथ कोई किसी तरीके के संबंद नहीं रखना चाहता है आप अलग धलग पड़े हैं आपको कोई वी वैश्विक मीटिंग्स में जल्दी इन्वाइट नहीं किया जाता है आपकी बातों को अंसुना किया जाता है आप कश्मीर को लेकर हर जगा हर जगा रोते रहते हैं हर जगा भीक बांगते रहते हैं लेकिन पूरी दुनिया जानती है कि कश्मीर भारत का अंग है ऐसे ही तमाम बार आपकी बेच्चती हूँ आपके खिलाफ कितनी बार लोगों ने बोला, लोगों ने कहा चुप करिये रुख जाईए, मजाख मत बनवाईए लेकिन नहीं आप इसी के काबिल है और आपके मंत्री जिनको basic knowledge नहीं है जिनको basic knowledge नहीं है कि क्या होता है, कैसे होता है I don't know कि इनके साथ इनके सलहकार इन मंत्रियों के साथ कोई team होती भी है इनकी intelligence unit basic google चलाना जानती भी है इनकी team को internet के बारे में पता भी है, इनकी जो so called intelligence unit है उनका IQ level 1 के उपर है भी या नहीं इनकी जो intelligence unit है उसको simple wikipedia simple youtube simple google search कुछ आता भी है या नहीं क्योंकि अगर आप simple google search कर लेते कि जिस शक्स को आप rock agent बताने वाले हैं जिस शक्स को आप बताने वाले हैं कि उसने आपकी मुल्क में एक दहशत मचा दी है आपके लिए तना बड़ा खत्रा बन चुका है वो कुछ नहीं है इसका सोचने की कि कैसे उनके मुल्क में रोटी आएगी कैसे उनके मुल्क में बेरोज़गारी खत्म होगी कैसे उनके मुल्क में महिला और पुरुशों के बीच में समानता आएगी कैसे उनके मुल्क में अलपशंख्यकों को भी नियाए मिल सकेगा कैसे उनके मुल्क में लोग धर्म से हटकर भी बाकी चीजों का सोच सकेंगे कैसे वो developing nation बनेंगे कैसे वो progress करेंगे यह सब सोचने के वज़ाए पाकिस्तान के लोग सोचते हैं पाकिस्तान के ministers, पाकिस्तान के मंत्री, पाकिस्तान की police, पाकिस्तान की सेना पाकिस्तान के उच्चा दिकारी सब यहीं सोचते हैं कि कैसे कैसे बंदूग बनेगी कैसे यहां पर आतंग की नई फैक्टरी लगेगी कैसे यहां से नए नए आतंग की पैदा किये जाएंगे कैसे हम आतंगवादी भेज कर कश्मीर में प्रॉब्लम्स क्रियेट करेंगे कैसे हम भारत के सामने बड़ा बनकर दिखा सकेंगे लेकिन आखिर में हर बार की तरह अपनी ही बेज़दी करवा कर बैठ जाएंगे दर्शकों ये एक ऐसा देश जहां पर कितनी भी कोशिश कर लें कैसी भी कोशिश कर लें कैसे भी समझाने की कोशिश कर लें हमने हर तरीके से मौकिक रूप से समझाया हमने टेलीफोन से समझाया हमने मौकिक से समझाया टेलीफोन से समझाया नहीं माने तो फिर हमने घुसकर थपड से भी समझाया हमने एर स्ट्राइक से भी समझाया लेकिन हर बार की तरह पाकिस्तान की एक ही आदत है खुद की खिली उढ़वाना और इस बार भी उन्होंने यही किया New Zealand की टीम इस लिए पाकिस्तान को छोड़ कर गई थी क्योंकि उन्हें खत्रा था क्योंकि पाकिस्तान के हर कोने नुकर गली चौराय गाओं कहीं भी कहीं भी पाकिस्तान में आतंकी छिपा हो सकता है क्योंकि वहाँ पर बहुत जगहों पर आतंकीयों की फैक्ट्रियां है आतंकी फैक्ट्री है तो पाकिस्तान को चाहिए कि खुद इस पर काम करे पाकिस्तान को चाहिए कि अपने देश से पहले आतंकियों का सफाया करे और अपने यहाँ जितने भी यह ट्रेनिंग सेंटर्स है जो टेरिस्ट बनाते हैं उनका सफाया करे तब जाकर कोई बात करें और फवाद चौदरी साब अगर आप सुन रहा है तो आपको एक बात बता देता हूँ कि आप एक सोर्स ओफ जोक एक सोर्स ओफ मीम बन चुके हैं भारत में आपकी खिल्ली उड़ रही है पाकिस्तान में भी आपकी खिल्ली उड़ेगी क्योंकि आप विकरस्ट एक्सपोज ये एक्सपोज वो एक्सपोज करकर जब सामने आए तो आपने एक इंडियन यूट्यूबर का नाम ले लिया इसलिए आज मैं आप से कहता हूँ कि आप भी थोड़ा सा गूगल चलाना सीखिए थोड़ा सा आगे बढ़िये टेक्निलोजी एडवांस हो रही है इसको सीखिए और इंटेलिजेंस यूनिट से किये ये कि इंटेलिजेंस यूनिट का मतलब होता है इंटेलिजेंटली वर्क करना उनको कुछ नहीं आता पूरी टीम का रेजिगनेशन लीजिए और एक नई टीम स्थापित करिये था कि आप आगे भी कुछ कर सकें और इंटेलिजेंस टीम अगर मजबूत होगी तो शायद अपने देश पे पनपते आतंकियों से भी आप छुटकार अपा सकें और विश्व में एक बार फिर पाकिस्तान को इस तरीके की हुमिलिजिशन इस तरीके की इंसल्ट का सामना ना करना पड़े कल एक बार फिर आप समी से मुलाकात होगी तब तक के लिए शुक्रिया